तो दोस्तों स्वागत है आपके हमारे चैनल पर और आज मैं इस वीडियो में बात करने वाले हैं महिंद्र सिंग दोनी के बारे में साथ बात करें उनके सन्यास को लेकर तो आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्स्राइब करकर बैल आइकेम को जरूर दवाएं दोस्तो भारती टीम के विशुकप के बाद सन्यास लेने की बाते हो रही हैं उन्हें पेचले सार्टी टूंटी से भी ड्रॉप कर दिया गया था ऐसे में बात करें और नुजलेंड में प्रदर्शन की तो महिंदर सिंग दोनी ने और नाबाद 48 अंकी पारी के लिए तो अंति मैच में वो जादा कुछ नहीं कर पाए और ट्रेंट बोल्ड की शांदार इंस विंग गेंद पर बोल्ड होए महिंदर सिंग दोनी के बारे में बात हो रही है कि विशुकप के बाद वो क्रिकेट से सन्यास ले सकते हैं इस बारे में मुकेच चेंग करता ने बयान दिया है उन्होंने काया कि हमने ए निश्चित रूप से इस विश्या पर चर्चा नहीं किये इतने बड़ी टूर्णमेंट से पहले मुझे नहीं लगता कि विचली थोना बुद्धिमानी है टीम इडिया की सभी हुर्जा विशुकप के लिए अच्छी तेयरी करनी के और अग्रसर है मुख्यचेन करता में तो बले ही दोनी दोनी सन्याBut की बाग को नकार दिया हो लेकिन दोनी विशुकप के बाद क्रकेट से सन्यास ले सकते हैं दोनीoda 2014 की अंत में सन्यास की गोश्चना की थी बात करें विशुकप की तो मैंजी सिंग दोनी ने भारत के लिए अब तक कुल तीन विशुकप खेल चुके हैं पहले तो 2007 में जिसमें की पहले ही रांड में इंडिया भार होई थी दूसरा 2011 में जो की उनकी कप्तानी में वो वल्ड कप जीती थी इंडिया और तीसरा 2015 में तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही और अगर आप कोई वीडियो ची लगी हो तो इसको लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और क्या अगर आप चाहते हैं कि दूनी 2019 के वल्ड कप के बाद भी खेले तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और ये शुक्ति नेक तमांग कम रूप ले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और अगर आप ये वीडियो चेलेगी हो तुसको लाइक शेयर कमेंट करना ना